हाय नमस्कार दोस्तों, मैं हूं कुणाल और आज हम लोग बात करने वाले हैं e shram card की, कि हम लोग कैसे e shram card बनवा सकते हैं जिससे कि फ्यूचर में आने वाले सारे लाभ, जो सरकारी लाभ हैं, श्रमिकों को देने वाले सारे लाभ, वो हमें मिल सके। तो चलिए इस वीडियो में हम लोग देखेंगे, देखने वाले हैं पूरा का पूरा ट्यूटोरियल्स, तो कैसे आप e shram card बनवाएंगे और आप खुद से कर सकते हैं इसको, इसके लिए आपको किसी के पास जाने की आवश्यकता नहीं है। तो कैसे कर पाएंगे ये चीज़ मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आप देखिए अपने लैपटॉप पर या अपने मोबाइल पर आप जो है क्या करना है, गूगल क्रोम को खोल लीजिए। गूगल क्रोम आपके पास सॉफ्टवेयर होगा, है ना, गूगल सर्च इंजन है। तो यहाँ पर जाने के बाद आपको क्या करना है, इस जगह पर आपको ई श्रम लिख देना है, E S H R A M, ई श्रम लिखिए, सर्च कीजिए। सर्च करते ही आपके पास ये वाला चीज़ आ जाएगा। सबसे ऊपर देख लीजिए एच टी टी पी और ये colon e Shram dot gov dot in. ध्यान से देखना है कि ये जिसमें G O V dot I N रहेगा वही वाले, उसी वाले लिंक के ऊपर हमें क्लिक करना है। तो यहाँ पर हम लोग क्लिक करेंगे, इसके ऊपर क्लिक करते ही क्या हो जाएगा, इस श्रम कार्ड का जो है ये मेन पेज, जो होम पेज, ये खुल के आ जाने वाला है। जैसे ये पेज अब हमारे पास खुल के आ चुका है e shram card का, है ना। तो अब यहाँ पर देखिएगा इस जगह पर लिखा हुआ है ये रजिस्टर ऑन ई श्रम, ये वाला देखिए जो आप ब्लिंक कर रहा है स्क्रीन पर, ये वाला रजिस्टर ऑन ई श्रम, आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। लेकिन उससे पहले आपको यहाँ पर ये ध्यान देना है कि e Shram dot G O V dot in ये आपका वेबसाइट खुला होना चाहिए, क्योंकि आजकल बहुत सारे लोग ऐसा कर रहे हैं कि सरकारी वेबसाइट के जैसा वेबसाइट बना देते हैं और फिर आप बहुत सारे अनजान व्यक्ति जो जिनको इसके बारे में नॉलेज नहीं है वो इस पर फंस जाते हैं। तो आपको ऐसा करना है कि यहाँ सबसे पहले वेबसाइट वेरीफाई करना है कि D dot G O V dot I N ये लास्ट में होना चाहिए। चलिए अब आपको क्या करना है, इस जगह पर आपको क्लिक कर देना है। ये आ, जब आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो इस तरह से आपके पास आ जाने वाला है। अब यहाँ पर देखिए आपको किस किस चीज़ की ज़रूरत पड़ने वाली है। ज़रूरत पड़ेगा आधार नंबर का, और फिर आपको ज़रूरत पड़ने वाला है Aadhaar link active mobile number का, मतलब जिस नंबर से आपने आधार को लिंक कर रखा वो नंबर भी आपके पास होना चाहिए। आपके पास आपका बैंक का डिटेल होना चाहिए और आपकी जो एज होनी चाहिए वो 16 ईयर टू 59 ईयर के बीच होना चाहिए। तो मतलब अगर आप इसके बीच के हैं तो आप इस वाले फॉर्म को भर सकते हैं, self registration कर सकते हैं, ठीक है। और जो भी सरकारी योजना है उसका फायदा आप उठा सकते हैं। यहाँ पर आपको डालना है मोबाइल नंबर, वो मोबाइल नंबर जो आधार नंबर से लिंक है उसको आपको डालना है। तो मैं यहाँ पर मोबाइल नंबर डालता हूँ। तो आज मैंने इसको थोड़ा सा ब्लर कर दिया जिससे कि आपको हमारा मोबाइल नंबर ना दिखे, और कोई बात नहीं है। लेकिन इस जगह पर आपको मोबाइल का नंबर डालना और फिर यहाँ पर देखिएगा ये कैप्चिका जो है इसको आपको डाल लेना है।
और यहाँ पर देखिएगा you are a member of employee provident fund organisation, यहाँ पर आपको नो कर लेना है। एम्प्लॉय स्टेट इंश्योरेंस इसमें भी आपको नो कर लेना है। अगर आप इसमें से किसी पर यस करेंगे तो फिर आपका नहीं बन पाएगा। और यहाँ पर आपको क्लिक करना है, तो क्लिक करते ही क्या हो जाएगा, आपके पास ओटीपी आएगा आपके नंबर पर और इस ओटीपी को यहाँ पर डाल लेना है। तो ये हमने ये कर दिया, ओटीपी हमने डाल लिया। ओटीपी डालने के बाद आपको पूछा जाएगा आपका आधार नंबर क्या है, तो आपको आधार नंबर यहाँ पर डाल लेना है। आधार नंबर डाल लिए और यहाँ पर ओटीपी पे रहने दीजिए क्लिक, और यहाँ पे आपको कर लीजिए इंटर कैप्ची का यहाँ पर five six two W X six, ये आ, ये जो है कैप्ची का ये आपको डाल देना। और यहाँ पे आपको यहाँ पे देखिएगा I agree to terms and condition for registration under e Shram portal, यहाँ पर ये वाले पे कर देना कि मैं सहमत हूँ, है ना, पोर्टल के तहत पंजीकरण के नियमों और शर्तों से, है ना। तो यहाँ पर आपको कर देना है सबमिट। अब आपका चले जाएगा, ये सबमिट हो गया। अब यहाँ पर देखिएगा फिर से आपके पास ओटीपी आएगा और इस बार आपको यहाँ पे लगा डाल देना है ओटीपी ये वाला, और यहाँ पर वैलिडेट कर देना है। तो यहाँ पर जैसे कि आप देख पा रहे हैं ये क्या हो जाएगा कि आपके पास इस तरह का पूरा का पूरा आपका डिटेल्स यहाँ पर आ जाने वाला है, name, date of birth, gender, address वगैरह सारा चीज़ यहाँ पर आ जाने वाला है। आपको I agree that all the information shown above are correct, इसके ऊपर यहाँ पे क्लिक करना है और इस जगह की continue to in continue to enter other details, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। और यहाँ पर अब आपको क्या करना है, देखिए इमरजेंसी नंबर में आपको uh, ऐसा नंबर डाल देने हैं जिन पे कि इमरजेंसी में आपसे कांटेक्ट किया जा सके। तो यहाँ पर आप एक दूसरा नंबर, अपना अल्टरनेट नंबर या अपने फैमिली मेम्बर का नंबर यहाँ पे डाल दीजिए। और इस जगह पर आपको ईमेल एड्रेस डालना है, तो ईमेल एड्रेस डालिए। मैरिटल स्टेटस में अगर आप देखिए नेवर मैरिड, मैरिड, विडो या डाइवोर्स्ड जैसे हैं वो चीज़ आपको लिख देना है। अगर आप मैरिड हैं तो यहाँ पे मैरिड डाल दीजिए, ठीक है। यहाँ पे आपको फादर नेम या हस्बैंड नेम, आप जिनका नाम भी डालना चाहें यहाँ पे आप डाल लीजिए। तो जैसे मैं यहाँ पे फादर नेम कर देता हूँ। और सोशल कैटेगरी आपका क्या है, S C, S T, O B C या जनरल, जो भी है कैटेगरी यहाँ पर आपको डाल देना है। इसके बाद यहाँ पर आप ब्लड ग्रुप आपका क्या है वो वाला चीज़ आप लिख सकते हैं, ये ऑप्शनल है तो ये वाला चीज़ यहाँ पे डाल सकते हैं। डिफरेंटली एबल्ड, ये अगर आप किसी भी तरह से फिजिकली हैंडीकैप्ड हैं तो यहाँ पे यस डालिए, और अगर नहीं है तो नो पे डालिए।
यहाँ पे नॉमिनी डिटेल्स, यहाँ पे नॉमिनी का डिटेल्स आपको डाल देना है, आप किसको नॉमिनी बनाना चाहते हैं। नॉमिनी का डेट ऑफ बर्थ आपने डाल दिया। अब इसके बाद आपको क्या करना है, नॉमिनी का जेंडर क्या है वो लिख लेना है यहाँ पर, उनके साथ आपका रिलेशन क्या है वो चीज़ आपको यहाँ पे डाल देना है, ठीक है। और फिर आपको करना है सेव एंड कंटिन्यू, ठीक है। आपका होम नेटिव स्टेट क्या है ये आपको बताना है, तो यहाँ पे आपका हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, इस तरह से आपने नेटिव स्टेट ये डाल लेना है, डिस्ट्रिक्ट आपका कौन सा है वो डाल लेना है। आ, इसके बाद state specific ID, space specific ID में आपको एक ऐसा आईडी कार्ड का यहाँ पे जिक्र करना है जो कि आप जो ये सिद्ध करता है कि आप इसी वाले स्टेट में रहते हैं। तो जैसे राशन कार्ड, यहाँ पे मैं राशन कार्ड लिख देता हूँ, राशन कार्ड, राशन कार्ड या वोटर आई कार्ड आप ऐसा कुछ डाल सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। और यहाँ पे देखिएगा, या फिर आप करंट एड्रेस आपका जो है वो आपको यहाँ पर लिख देना है। तो ये जो भी नंबर है यहाँ पे, जैसे कि घर का एड्रेस जो है आपका, यहाँ पर आपको स्टेट डाल लेना है, इस जगह पर डिस्ट्रिक्ट आपको डालना है, ठीक है। और फिर यहाँ पर पिन कोड वगैरह सारा यहाँ पर डाल लीजिए। करंट लोकेशन का यहाँ पर कितने दिनों से आप रह रहे हैं ये वाला चीज़ आपको यहाँ पे लिख देना है, कितने सालों से आप रह रहे हैं, ठीक है। और इसके बाद आपको कर देना है सेव एंड कंटिन्यू। अब यहाँ पे इसके बाद वाला जो पेज आएगा इसमें आपको अपना एजुकेशनल क्वालिफिकेशन डालना है। और यहाँ पर जैसे कि मैं एजुकेशनल क्वालिफिकेशन इनका डाल देता हूँ। तो यहाँ पर आपको अपने लैपटॉप से या कंप्यूटर से क्या करना है, जो सर्टिफिकेट्स हैं उसको आपको ले लेना है, ठीक है। फिर यहाँ पर आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। यहाँ पर देखिएगा, अब यहाँ पे देखिएगा occupation and skills, primary occupations यहाँ पर क्या है, ऑटो सर्च, यहाँ पे ये चीज़ आपको डाल देना है। जो भी चीज़ कर रहे हैं, जैसे ये tutors and other teacher aids, home tutor, coaching centre वगैरह है ना, ये चीज़ यहाँ पे लिख देना है। इसके बाद यहाँ पर सेक्टर नेम ऑटोमेटिक ये ले लेने वाला है। फिर यहाँ पे वर्किंग एक्सपीरियंस इन आ, इस वाले ऑक्यूपेशन में आप कितने दिनों से हैं, तो ये वाला चीज़ यहाँ पर आपको ऐसे डाल लेना है। सेकेंडरी ऑक्यूपेशन आपके पास कोई है तो आप यहाँ पे डालिए।
सेव एंड कंटिन्यू करने के बाद अब यहाँ पर आपके पास आ जाएगा bank account details, bank seeding with Aadhaar. यहाँ पर आ रहा है नो, यहाँ पे बैंक अकाउंट नंबर ये वाला चीज़ यहाँ पे आपको डाल देना है, बैंक अकाउंट का नंबर जो भी है। यहाँ पर ये सारा डिटेल डालने के बाद आपको कर देना है सेव एंड कंटिन्यू। और इस तरह से ये क्या हो जाएगा, आपका पूरा का पूरा रजिस्ट्रेशन फॉर्म हो गया कंप्लीट। तो यहाँ पर ये आपका आ चुका है प्रीव्यू सेल्फ डिक्लेरेशन। इस वाले को आप सेव करके रख सकते हैं कि आपने कैसे कैसे क्या भरा था। तो यहाँ पर मैं इसका एक पेज सेव करके रख लेता हूँ। अब यहाँ पर आपको जाना है इस जगह पर और यहाँ पे कर देना है, यहाँ पे आई अंडरटेक दैट आई, हाँ ये पूरा का पूरा आप पढ़ लीजिए, ठीक है। और पढ़ने के बाद आपको क्या करना है, इस जगह पर जाना और सबमिट के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। तो आपका इस तरह से क्या हो जाएगा, आपका ये कार्ड बन के आ गया e shram card. और इस श्रम कार्ड में आप यहाँ पर देख लीजिए, ये सारा का सारा डिटेल्स है आपके पास। और ये इससे क्या हो जाएगा कि अब आप इस चीज़ के लिए हो गए सर्टिफाइड कि आप इस तरह के काम को करते हैं। यहाँ पे अब आप इसको डाउनलोड कर लीजिए, ठीक है। तो ये देखिए e shram card बनकर आपका आ चुका है और ये आपका डिटेल्स है, आपका प्राइमरी ऑक्यूपेशंस क्या है, करंट एड्रेस क्या है, कॉन्टैक्ट नंबर क्या है, ये सारा चीज़ यहाँ पे आएगा। और इस तरह का ये नाम वगैरह और आपका डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर आ जा रहा है, ठीक है। तो आप इस तरह से ये पूरा डिटेल आपका हो गया कंप्लीट, आपने इस आ, आपका जो है e shram card बनकर तैयार हो गया। तो उम्मीद है आपको ये ट्यूटोरियल पसंद आया होगा। और इससे अब आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पर देखिएगा कंप्लीट रजिस्ट्रेशन पे क्लिक कर दीजिए, आपका रजिस्ट्रेशन हो गया कंप्लीट, ठीक है। तो उम्मीद है ये वाला ट्यूटोरियल आपको पसंद आ गया होगा। और अब अगर आपको ये पसंद आ गया तो सबसे पहले तो आप इसे लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, जिससे वो भी अपना आ, कार्ड बनवा सके, है ना। तो चलिए आज के लिए इतना ही रखेंगे, मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए थैंक यू और सारे लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए। बाय।